तो दोस्तों आज है फोर्थ अक्टूबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चले के करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे रेलवे सेक्टर का दिग्गज कंपनी IRFC शेयर के ऊपर। तो आज शेयर क्लोजिंग दिया 75.10 रुपीस, लगभग 1.96% गिरावट के साथ। अब देखिए IRFC की शेयर लास्ट एक महीने पे बहुत अच्छा रिटर्न दिया, मतलब शुरू की अगर हम बात करें उसके बाद देखिए शेयर में लगातार करेक्शन देखने को मिला और खास करके लास्ट दो हफ्तों पे शेयर ऑलमोस्ट 80 रुपीज़ से लेके 75 रुपीज़, ये जो 5 पॉइंट की रेंज है इसी रेंज के आसपास ट्रेड किया। अब न्यूज़ के ऊपर चलिए सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ। न्यूज़ दोस्तों शेयर होल्डर के लिए बहुत अच्छी अपडेट है। ये देखिए momentum peak up 261% in one year. तो IRFC का शेयर हमने देखा लास्ट एक साल पे दो सौ इकसठ परसेंट का रिटर्न दिया। Multi bagger IRFC can rally another 57%, here is why. दोस्तों यहाँ पे ब्रोकरेज कंपनी द्वारा इसके ऊपर बाई का रेटिंग दिया, साथ साथ टारगेट प्राइस दिया 10% 20% नहीं, सीधा 57%। जी हाँ दोस्तों, ऐसे रिटर्न देने का काबिलियत रखता है, मतलब नेक्स्ट कुछ टाइम से। तो चलिए मैं आपको पहले लेके चलता हूँ यहाँ पे क्या कुछ मेंशन किया। तो एक्चुअली देखिए यहाँ पे बहुत कुछ आर्टिकल्स लिखा है, तो मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूँ। एक्चुअली यहाँ पे मेंशन किया कि लास्ट कुछ टाइम से जो अभी मैं बोल रहा था एटी रुपीज़ के आसपास शेयर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो वो लेवल अगर ब्रेक करके शेयर ऊपर पहुंच गया तो आराम से ये अपना पुराना हाई जो था नाइन्टी टू रुपीज़ उसको ब्रेक करके भी ऊपर पहुंच सकता है। उसके साथ साथ देखिए an upside of up to fifty seven percent will open in IRFC for level up rupees one twenty to one thirty. तो यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया एक सौ बीस रुपये से एक सौ तीस रुपये लेवल। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या नेक्स्ट चार से पाँच महीने के भीतर IRFC का शेयर एक सौ बीस रुपये से लेकर एक सौ तीस रुपये पे जाने का चांस है या नहीं? आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मुझे लगता है कि जरूर 80 से लेकर 85 रुपीज़ का लेवल जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है ये अगर ब्रेक करके शेयर ऊपर पहुंच गया तो आई थिंक कि शेयर 120, 30, एटलीस्ट 110 तो जाने का पूरा पूरा पोटेंशियल है। बाकी दोस्तों मैं आपको बोलूँगा आपका अगर शेयर है तो इमीडिएटली यहाँ पे सेल फेल मत करना, और नहीं है तो थोड़ा थोड़ा करके बाई ऑन डिप स्ट्रेटेजी से इसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट एक छोटे से फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी जिसका नाम है R M C switch gear limited. Share आज थोड़ा बहुत लोअर सर्किट में क्लोजिंग दिया पाँच परसेंट, बट इसका रिटर्न्स का प्रोफाइल काफ़ी अच्छा है। पहले आप देख लीजिए एक साल पे चार सौ सत्तावन परसेंट का रिटर्न दिया, मैक्सिमम रिटर्न भी अगर हम बात करें बाईस सौ चौंसठ परसेंट का। और उसके साथ साथ देखिए इसका जो लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट आउट हुआ था मार्च क्वार्टर में, कंपनी का परफॉर्मेंस भी नेक्स्ट लेवल का था। चाहे रेवेन्यू की बात करें, प्रॉफिट की बात करें, ईपीएस की बात करें यानी अर्निंग पर शेयर या मार्जिन की बात करें, हर एक सेगमेंट पे कंपनी बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया था। और हाल ही में देखिए कंपनी अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस शेयर का भी रिकमेंड किया। बोनस शेयर का दोस्तों रिकमेंड किया one is to two ratio में। यहाँ पे थोड़ा बहुत पेज लोडिंग होने में टाइम लग रहा है, मैं आपको थोड़ा यहाँ पे मेंशन करके रखना चाहता हूँ, आप चाहे तो बीएसई की वेबसाइट में जाके चेक कर सकते हो। Actually company one is to two ratio में बोनस शेयर का रिकमेंड किया। इसका मतलब मैं आपको पहले समझा देता हूँ। इसका मतलब ये है कि आपका अगर इस कंपनी का दो शेयर है तो उसके साथ आपको एक बोनस दिया जाएगा, मतलब एक के साथ दो नहीं, दो के साथ आपको एक बोनस मिलेगा और एक डेट के बाद यही जो दो शेयर आपके पास पहले था वो बन जाएगा तीन शेयर में, मतलब चार है तो आपका छः हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली इसी रेशियो में आपको बोनस मिलेगा। अब चलिए देखिए यहाँ पे आ चुका है, ये देखिए जो बोनस रेशियो कंपनी डिक्लेयर किया था one is to two ratio में, उसका एक डेट भी हाल ही में कंपनी यहाँ पे मेंशन किया और एक जो कि यहाँ पे अपडेट के थ्रू थर्टीन अक्टूबर 2023 इसका एक डेट है, यानी आप अगर ट्वेल्व अक्टूबर या तो उसके पहले इस कंपनी का शेयर परचेज करते हैं तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बनेंगे ये बोनस पाने के लिए, ठीक है। बट हाँ, छोटे कंपनी ऑब्वियसली जिस वजह से काफ़ी रिस्क फैक्टर भी रहता है। दोस्तों आपको मैं कल सेम टाइम वीडियो में क्या कहा था याद करके देखिए कि Bajaj Finance दोस्तों ब्रेकआउट देगा और फाइनल दोस्तों आज ब्रेकआउट आ भी चुका है। अगर आपने देखोगे आज शुरुआत कहाँ पे हुआ, आठ हज़ार सैंतीस रुपये पे, और देखिए आज अपना इंटरडे हाई भी कहाँ पे टच किया, आठ हज़ार तैंतालीस रुपये। तो ब्रेकआउट हुआ कि नहीं? बट उसके बाद देखिए ऑब्वियसली क्योंकि ये निफ्टी फिफ्टी का एक काफ़ी अच्छा कंपनी है, टॉप ट्वेंटी वेटेज में है Bajaj Finance का नाम, तो जिस वजह से हमने देखा मार्केट के एक इंपैक्ट सेंटीमेंट हमें बेरिश था, जिस वजह से देखने को मिला और थोड़ा बहुत नीचे आके 1.29% गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। अच्छी बात है। अब उसके साथ साथ दोस्तों आज जैसे कि आपको मालूम है कोई बड़े कंपनी, बड़े बैंक्स, बड़े एनबीएफसी रिजल्ट आउट करने के पहले अपने एक बिजनेस का अपडेट देता है क्वार्टरली। तो यहाँ पे दोस्तों Bajaj Finance का आज क्वार्टर टू का बिजनेस अपडेट आया और उसके ऊपर बेस करके ब्रोकरेज कंपनी ने दोस्तों अपना जो टारगेट है वो मैसिव रेट पे इंक्रीज कर। मैं आपको दिखाता हूँ, पहले आप ये देख लीजिए कंपनी का बिजनेस का अपडेट। तो कंपनी का जो लोन बुक है ना वो इस बार 26% ग्रो किया और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको बहुत पहले से बार बार कर रहा हूँ कि इस टाइप की कंपनी को छोड़ना नहीं है। इसका जो मार्केट के ऊपर पकड़ है, मार्केट का जो कैप्चर है, ये दोस्तों बड़े बड़े कंपनी आएगा, एनबीएफसी आएगा जाएगा, बट इसका कैप्चर कोई हटा नहीं सकता, टला नहीं सकता। लास्ट 10-20 साल से ऐसा ही हमें देखने को मिला है और आगे भी देखने को मिला है क्योंकि ये लगातार इंक्रीज करे, अपना जो पोटेंशियल है उसको इंक्रीज करे। देखिए लास्ट ईयर कंपनी का लोन बुक का जो नंबर था 67.6 लाख, आज की डेट में देखिए बढ़ते बढ़ते ऑलमोस्ट 85.3 लाख के ऊपर पहुंच चुका है। तो आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा इंक्रीज हुआ। और उसके साथ साथ ब्रोकरेज कंपनी ने भी दोस्तों इसके ऊपर नेक्स्ट लेवल का टारगेट दिया। चलिए मैं आपको थोड़ा ब्रोकरेज का क्या आया है नंबर, मतलब जो क्या टारगेट है मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले देखिए जेफरीज ने इसको टारगेट किया, जेफरीज ने टारगेट दिया आठ हज़ार आठ सौ तीस रुपये का। उसके साथ साथ देखिए मॉर्गन एंड स्टैनली तो छोड़ ही दीजिए, फाइव डिजिट में पहुंच चुका है। पहले टारगेट दिया था साढ़े नौ हज़ार रुपये का, इस बार न्यू टारगेट आया देखिए इसको ऊपर बेस करके, मतलब क्वार्टर टू का बिजनेस का अपडेट को ऊपर बेस करके दस हज़ार तीन सौ रुपये। तो आप समझ सकते हो ये शेयर आज की रेट में आठ हज़ार के अराउंड मिल रहा है, आज इवन आठ हज़ार के ऊपर पहुंच गया। तो उसके बाद देखिए सिटी ने थोड़ा बहुत यहाँ पे न्यूट्रल रेटिंग दिया, उसके साथ साथ सात हज़ार आठ सौ रुपये का टारगेट। उसके साथ साथ दोस्तों और एक यहाँ पे ब्रोकरेज ने इसको कवर किया, किधर गया इसका टारगेट, हाँ ये देखिए 8000 से लेके 8100 के आसपास, जो कि यहाँ पे मेंशन किया कि यहाँ पे एक बाइंग रेंज है या बाइंग सिग्नल है, और उसके साथ साथ पोटेंशियल है ऑलमोस्ट साढ़े आठ हज़ार से लेकर आठ हज़ार आठ सौ तक यहाँ पे टारगेट दिया, ठीक है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें ज़्यादा जो ब्रोकरेज कंपनी अपना टारगेट को रेस किया, जो कि बहुत अच्छी बात है और कंपनी होना भी चाहिए, क्योंकि लास्ट काफ़ी सालों से हमने देखा एक डेढ़ साल से शेयर में कोई बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला। बट अभी दोस्तों समय आ चुका है, क्योंकि एक लेवल पे बार बार जब हिट होता है वो लेवल बहुत ही आसान से ब्रेक हो जाता है। तो जिस वजह से मैं बोलूँगा इस टाइप की कंपनी को, चाहे आपका लॉन्ग टर्म का अगर पर्पस है, चाहे एस I P के थ्रू आप बाई करें या बी ओ डी स्ट्रेटेजी में बाई करें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट यहाँ पे आप धीरे धीरे करके इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों IEX की तरफ से बहुत अच्छी अपडेट है। IEX का भी आज बिजनेस का अपडेट आया, मतलब सितंबर महीने का। तो इसमें ओवरऑल बात करें जो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी वॉल्यूम है 13% के आसपास हमें ग्रोथ देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो कि 13% की ग्रोथ देखने को मिला। बट बात यह कि देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ना कुछ कभी कभार ऐसे कुछ स्टेटमेंट दे देता है, तो जिस वजह से ना जो इन्वेस्टर्स है ना यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं कर पा रहा है, या आप बोल सकते हो थोड़ा बहुत यहाँ पे घर बार मतलब घबरा रहा है, सीधी सी बात है। तो जिस वजह से हमने देखा इतना अच्छा बिजनेस ग्रोथ के बावजूद भी शेयर्स के अंदर हमें आज गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिला। अब हो सकता है कि मार्केट का भी थोड़ा बहुत इंपैक्ट हमें देखने को मिला, बट मैं आपको बोलूँगा कि इमीडिएटली देखिए यहाँ पे जहाँ पे आप ना फिफ्टी फिफ्टी चांस है कि हाँ चलो हो भी सकता है, नहीं हो, तो वहाँ पे आप इग्नोर करना I think best option रहता है। बाकी देखिए आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट चलिए देख लेते हैं कि थोड़ा बहुत आई पी ओज़ का, क्योंकि आई पी ओज़ दोस्तों मार्केट गर्म हो चुका है, एक के बाद एक धमाकेदार IPO बाजार पे लिस्ट हो रहा है। तो एक एक करके चले GMP फटाफट हम कवर करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो रोज़ पाने के लिए। प्लाडा इन्फोटेक 20% का प्रीमियम चल रहा है, विष्णु सूर्या प्रोजेक्ट 29% के प्रीमियम चल रहा है, शार्प चक्स 25% के प्रीमियम, प्लाजा वर्स बहुत शानदार इसका रिस्पॉन्स मिला, इवन कल भी ये बाजार पे ओपन रहेगा, 5 तारीख तक ओपन है, 42% की प्रीमियम चल रहा है, बहुत अच्छी IPO, mainline IPO. Karnika industry 00 चल रहा है, उसके बाद सारे जीरो है। Sunita tools 13%, Goel salt 65%, Valiant laboratories 15%, Candress automation जो कि 16% चल रहा है, E factor 42%, Quantum space 10%, Venus innovative technologies 26%, one click logistic 45%, उसके बाद Arabian petroleum 10%, new जैसा टेक्नोलॉजी 23%, इंस्पायर फिल्म, ये दो IPO है, ये कल बाजार पे लिस्ट होगा, थोड़ा ध्यान रखना। इंस्पायर फिल्म होगा 5 तारीख का लिस्ट होगा, 30% प्रीमियम चल रहा है। ऑर्गेनिक रिसाइकलिंग जो कि 8% प्रीमियम चल रहा है। उसके साथ साथ में देखा आज के दिन दोस्तों दो बड़े IPO बाजार पे लिस्ट हुआ, काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स मिला। डिजिकॉ स्टूडियो जो कि आपको मैं सेकेंड लास्ट संडे के दिन इसके ऊपर अपडेट भी दिया था, याद करके देखिए, और लिस्ट होने के बाद एकदम से इसमें अपर सर्किट भी देखने को मिला। ये दोस्तों हो गया आपका आईपीओस का अपडेट। चलिए देख लेते हैं next update, IDFC first bank. तो दोस्तों आपने देखा होगा कल मैं IDFC FIRST BANK के ऊपर एक वीडियो के थ्रू अपडेट दिया था कि इसके ऊपर क्यूआईपी लॉन्च हो सकता है, और फाइनली दोस्तों क्यूआईपी लॉन्च हो चुका है। और उसके साथ साथ अच्छी खबर ये है कि जो फ्लोर प्राइस सेट किया ना वो आज जहाँ पे क्लोजिंग प्राइस है उससे काफ़ी ऊपर, मतलब अगर हम बात करें, देखिए आज शेयर कहाँ पे <laughs> सॉरी क्लोजिंग दिया 91.60 रुपीज़ पे, और देखिए ये क्यूआईपी का जो फ्लोर प्राइस सेट किया है 94.95 यानी अप्रॉक्सीमेटली 95 रुपीज़ पे। और ये कोई छोटा मोटा क्यूआईपी नहीं है, क्यूआईपी नहीं है, 3000 करोड़ का क्यूआईपी के थ्रू दोस्तों कंपनी यहाँ पे फंड रेस करेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। और आई थिंक कि इसका इंपैक्ट आपको अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो कल ही आपको देखने को मिल जाएगा इसका इंपैक्ट, ठीक है। तो और इस टाइप की कंपनी मतलब इस टाइप की जो बैंक्स है इसमें पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। इसके पहले भी काफ़ी बार इसके बारे में चर्चा हम कर चुके हैं इसी चैनल के ऊपर। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें चाहे तो वही सेम चीज़ मैं बोलूँगा कि Bajaj Finance की जैसा ही बीओडी स्ट्रेटजी हो कि आपका एसआईपी के थ्रू हो, थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे इन्वेस्ट करते जाइए। लॉन्ग टर्म के लिए ऑब्वियसली बहुत अच्छी बैंक्स है, ठीक है। इस टाइप की जो मिड साइज बैंक है ना, इसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है नेक्स्ट नेक्स्ट कुछ डिकेट पे ऊपर की तरफ मूव करना, इवन बड़े बैंक्स भी, भी कन्वर्ट हो सकता है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, ईजी ट्रिप प्लानर हमारे लिस्ट में last and final update. Easy trip planner के शेयर आज क्लोजिंग दिया थोड़ा सा नीचे आके 2.26% गिरावट के साथ, बट अच्छी अपडेट है। अच्छी अपडेट यह है कि ईजी माई ट्रिप यानी ईजी ट्रिप प्लानर एक ही बात है, Uttarakhand government sign MOU agreement sign किया to make state a global tourism spot. तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी वे आप बोल सकते हो या पाथ ओपन हो चुका है कंपनी के सामने। बट हाँ, अब देखिए मार्केट जब गिरता है ना, small cap, micro cap, mid cap के अंदर सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिलता है, ये तो सबकी सबको मालूम है। तो जिस वजह से मेनली हमने देखा शेयर कुछ दिन पहले थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ मूव भी किया था, अराउंड 45 रुपीज़ के आसपास पहुंच गया था। फिर से देखिए मार्केट में करेक्शन शुरू हुआ तो शेयर में फिर से गिरावट शुरू हुआ। बाकी स्मॉल कैप होने के कारण थोड़ा बहुत रिस्क फैक्टर है, बट कंपनी अच्छी कंपनी है, काफ़ी बहुत ही मतलब ग्रोथ सेक्टर के ऊपर कंपनी काम कर रहा है, तो आप चाहे तो इन्वेस्ट आप कर सकते हो। बट हाँ, short term point of view से इन्वेस्ट मत करना, अगर आपका point of view long term का है तभी जाइए, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।